जहिन देखें यहां पर सामाजी विग्यान के पेपर में कोश्चन लिखा होगा मान चित्र संबंदी प्रस्ण यहां पर देखें 29 में का कावाला लिखा होगा लिखा होगा निमलखित इस्थानों को भारत के देगे रेखा मान चित्र प्रेष्ट संख्या जो 13 होगी पर में इस चिन द्वारा नाम सहीत यहाँ पर दरसाई है, सही नाम आ सही अंकन है तो आपको आध्याध्यांक मिलेंगे, पांच ये कोश्चन होगे, पांच नमबर के और एक ये होगा, 29 लाखा वाला होगा, लिखा होगा, निमलिखित इस्तानों को भारत के देगे रेखा मानचित् आपको आध्याध्यांक मिलेंगे और इसमें भी पांच कोश्चन होते हैं, तो आज किस वीडियो में यहाँ पर आप लोग बताने वाले हैं कि आपको जो मानचित्र संब्धनी परसन आते हैं, इनको कैसे हल करना है, बोर इक जब में कि जिससे आपको फुलमार मिलें, और वीडियो के आखिर में बताऊंगा, जो आप लोगों को यहाँ पर देखे 15 कोश्चन बताऊंगा, वही आप लोग तयार कर लेते हैं, तो 100% वही आएंगे, वीडियो को पूरा देखना, और ऐसे ही आप लोग जो लिखो के तो यहाँ पर 10 नंबर आपके पक्के हो ठीक है, तो चलिए, शुरू करते हैं, देखें, सबसे पहले कुछ इसी परगार से आपका जो मानेचीत होगा, सेम ऐसा ही होगा, कुछ यहाँ पर पैटरन चेंज हो, तो आप लोग देख लेना, क्योंकि यह देखें, यहाँ पर वोड़ एक्जाम हले तो मिलेंगे नहीं, कुछ सेम इसी परगार से होगे हैं, यहाँ पर देखें, नाम वहाँ लिखा नहीं होगा, लेकिन क्लास हो सकता है, तो क्लास हो, तो यहाँ पर ऐसे टेंथ डाल देना, फिर रोल नमबर जो भी हो, आपके देखें, दस अंकों का रोल नमबर है, एक, और दो, और तीन से सु लोगो देखना, और यह भी बताऊंगा, कि कांपे मर, जो कांपे होगी, कहाँ पर इसको अच्छी तरीके से बांधना है, ठीक है, तभी समझ में आएगा, तो चलिए, शुरू करते हैं, यहाँ पर देखें, अब जैसे पूछा गया है, तो इसमें कैसे करना है, सबसे पहल करते हैं, कोई दिक्र नहीं होगी, ठीक है, तो आप लोग पेंसिल का यूज ना करें, यहाँ पर पिन का यूज आप लोग कर सकते हैं, गलत नहीं माना जाएगा, तो कैसे बरना है, पहला कोशन है, वो आईस्थान जानिल के खेती करने वाले किसानों का यहाँ पर आंदोल देश, तो इसी परकार से आप लोग देख लेना बहुत सिंपल सा होता, यह महाराष्ट है, तो बहुत सिंपल से होते हैं, तो हमें क्या ढोड़ना है, पहला कोशन था, कि वो आईस्थान जानिल की खेती करने वाले किसानों का अंदोलन हुआ था, तो चंपारन में हुआ थ तो जैसे लिखा था, जिस चिन दोरा हुआ ही, नाम और सही होगा, तभी पूरे अंक मिलेंगे, तो इस परकार से करने के बाद, और यहाँ पर ऐसे कर दो, और यहाँ पर दिखे, मान चित्र हो सकता है, तो दो मिलते हैं, और एक मिले, तब भी कोई बात नहीं, दो यहाँ क इस परकार से कर दोगे, एक नंबर आपका पक्का हो जाएगा, सही नाम, सही अंकन है, तो आपको आध्याध्य अंक मिलेगी, उसके बाद में समझ में है, और यही देखे, इस चिन दोरा आपको नाम सही दरसानाग लागवा, इस्तान जहाँ सरोपर्थम, सभी ने अग्या आंदोलन परारंब किया गया था, तो यह दांडी गुजरात में परारंब किया गया था, अब दांडी गुजरात कहा है, यह यहाँ पर है, और यह फिर उसी परकार से चिन बनाना, और यहाँ पर एरो इस परकार से खीच देना है, और यहाँ पर आपको लिख देना है, दिखे थोड़े से अलग होते हैं ठीक है अगला वाइस्तान जहां कांग्रेस का अधिवेशन पूर्ण सुराज की मांग की गई और यह सभी कोश्चन आप लो तैयार भी कर लो बहुत ज़्यादा तो पहले दूसरा हो गया उसके बाद मैं आफर देख हैं तो आकांग्रेस का अधिवेशन पूर्ण सुराज की मांगी गई तीछे पहले यहां पर लाहोर में की गई थी अब लाहोर कहां पर है तो हमारा जो लाहोर है यहां पर अब देखिए पाकिस्तान में है लाहोर कहां यह हमारा अब पाकिस्तान में है तो हमारा यह यहां पर हो जाएगा कहां पर यहां पर यह देखिए यह पंजाब है पंजाब के यहां पर यहां पर है तो इस परकार से होगा वहां यहां पर नहीं होगा थी कि देखें नागपुर में नहीं हुआ यहां पर होगा तो इस परकार से करने के बाद हम तीसरा यहां पर ऐसे डाल देंगे और यहां पर लिख देंगे लाहौर तो इस परकार से क्या बता रहा था पूर्ण सब्सक्राब में यहां पर है तो इसको भी इस परकार से कर देना यहां पर यहां पर यहां पर देखें वाइस्तान जहां दिसंबर यहां पर आपको लिखना पांचमा नागपुर ठीक है यहां पर है यहां पर हम भूल गये थे वहां पर गलत हो गया था ठीक है तो यहां पर दांडी यात्रा जो कहां की गई थी तो यह हमारा देखें दूसरे का था सरोपर्थम सभिनेग अंदोलन दांडी में हुआ था उसके बद में पहला था निल के खेती करने वाले जो सरिमकों ने सत्यागरा किया था तो यहां पर यह चंपारन बिहार में किया था उसके बाद में स्ट्रोड मंदिर भी अमरसर में इस्तित है और यहां पर जलियावाल और आँवको देखोगे तभी समझ में आएनगे वरना कुछ भी नहीं समझ में आएगा अब देखें जैसे दूसरा हमें मिल गया दो साथ तो दो ही मिलते हैं आप लोग महा कमेंट करना कि जब आपके एक जाम हो जाएं तब कमेंट करना कि आपको एक मिला था मान चित्र या दो मिले थे तो इसमें क्या बता रहा वही सेम करना है लेकिन इसमें क्या था इसमें आपको यही चिन पांचों में करने थे लेकिन इसमें अलग-अलग चिन दिये हैं क्या बता रहा गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज इस चिनोदारा नाम से दरसाना यह जो चिन बना है अब देखे हमारा उत्तर प्रदेश ही होगा तो उत्तर प्रदेश में कहीं पर भी वो चिन बना देना और यहां पर उसी प्रदेश से लिख दें तो हम कहीं पर भी बना सकते हैं ऐसे करने के बाद और ऐसे कर दें और यहां पर पहला इस परकार से करने और यहां पर उत्तर प्रदेश इस परकार से लिख दें ठीक है तो बहुत सिंपल सा है जो चिन बना वही चिन बनाना ठीक है इसमें तो सेम पांचों करने थे लेकिन इसमें अलग-अलग चिन दिये हैं अगला है काफी का सबसे बड़ा उत्तर पादक राजी कौन है इस चिन द्वारा नाम से दरसाना यह जो चिन बना है ठीक है सेम बनना चाहें नहीं तो गलत माना जाएगा नमबर कट जाएंगे बच्चों यह आपको ध्यान रखना है ठीक है तो यह कोई नहीं बताता यह मैं आप लोग बता रहा हूं तो ध्यान से वीडियो को देखना तो यह दिखे करनाटक में करनाटक में कहीं पर भी बना सकते हैं सबसे ज्यादा काफी उत्पादक कहा है कौन सा राज ये तो करनाटक है तो ऐसे बना था सेम करने के बाद दूसरा हमारा इस परकार से होगा यहां पर आपको लिख देना है करनाटक ठीक है यह आपके दो नमबर पक्य हो गए उसके बाद में अगला पूछा गया हमारा क्या पूछा गया है मुंग फली का सबसे बड़ा उत्पादक राजी यह चिन द्वारा नाम सही दरसाना यह जो गोल बना सरकल बना इसी को आपको नाम स तीसरा था तो तीसरा इस प्रकार से करने के बाद यहां पर आप लोग लिख देंगे गुज रात ठीक है उसके बाद में इतना समझ मैं आप चलते हैं यहां पर देखती है अगला कोस्चन कौन सा है अगला कोस्चन हमारा यह है कि उत्तर जो दच्छड गल्यारे का तर्मिन यहां पर नहीं यहां पर थीक है यह, यां पर कितना था यह पहला हो गया, यह पहला है दूसरा तीसरा और यह मारा चौथा हो जाएगा उसके बाद में अगला हमारा पूछा गया था क्या है कि बता रहा है खनिश तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राजी इस चिनदारा तो खनिश तेल इसमें भी गुजरात में है तो वही चिनदारा आपको दर्साना है तो वही बना देना है और इस परकार बनाने के बाद कहीं पर भी इसको एरो इधर भी ले जा सकते तो कहीं पर भी ले जा सकते पांचों था और यहां पर आप लोग लिख देना गुजरात ठीक है तो इस परकार से आपको यह लिखना है पांचों आपको करने दो जो डबल मिल जाए तो same ऐसे ही करना आपको कोई भी mistake नहीं करना जैसे जैसे जो बना ऐसे में आप लोग यह ध्यान रखलो कि काउमसा कहाँ पर राज जी इस्तित है और मैं आप लोग अब जो बता रहा हूं वही question आप लोग जो तयार करें लोगे 100% वही पूचे जाएंगे ठीक है देखो यहाँ पर देखे यह question bank है इसी में से मैं आप लोग बता दूँ लिखोंगा तो बहुत ज़्यादा time लगएगा और यह आप से इसमें समझ में भी आएगा देखे यह कितनी बार पूछा गया देखे पहला वाहिस्तान जा सितंबर 1926 में Congress का दिवेशन हुआ आप में Congress का दिवेशन हुआ सितंबर में नागपुर में वा वाहिस्तान जहां पूर्ण सुराज की मांग की गई थी तो यह लाहूर में की गई थी उसके बाद में यहाँ पर देखे जलियावाला बागत्या का नमरसर में हुआ सिउत्ती मिल संविकों का सत्यागरा खेड़ा मे बिहार में निल के खेती करने वाले किसानों का अंदोलन फिर से वही चंपरन भिहार में 1936 में गांदी ने सबीने अग्याँ लण चलाया दांडी में फिर यहाँ पर सरुपथम सबीने अंदोलन चलाया दांडी में ठीक है तो यह सबसे ज्यादा इमपॉरणंत है आप पूछे जाते हैं उसके बाद में और यहां पर देख लेते हैं जो जो इंपॉडंट है आनंद भाव निश्ते तो प्रयाग राज में सबसे ज़्यादा यह पूछा जाता है ठीक है बाकी आप लोग इनमें नहीं तयार करना आप जलते हैं यहां पर देखें जो यहां पर पर लो सरशरी नजर से उसके बाद में जो यहां पर काफी उत्पादक सेमेंट उद्द्ध्यव और उसके बाद में मैगनीज और या फिल लो इस बात और या फिर कोई भी नदी हो उनको आप लोग तैयार कर लोगे तो यहां पर आपके बहुत ही अच्छे मार कांगे मैं आप लोगो जो बताऊंगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा इसलिए आप लोग जरूरी तयार कर लेना आपने आपसे बाकी ऐसे ही मानचीतर कारी करोगे तो बहुत ही अच्छे मारक आएंगे और जो कापी मिलेगी वहाँ पर देखे और धागा मिलेगा उसी में आपको बीच में बांध देना है मानचीतर को अच्छी तरीके से ठीक है उसमें खुद लिखा होता कि आपको कैसे बांधना है और टीचर वहाँ दे देंगे धागा अच्छी तरीके से मानचीतर को बांध देना तो उमीद करता हम आप लोगों समझ में आ गया होगा तो इस वीडि बीम्न